दोस्तों, hair loss, गंजापन किसी के साथ भी हो सकता है, लेकिन ज्यादातर लड़के ही जल्दी गंजे क्यों हो जाते हैं, लड़कियाँ क्यों नहीं होती हैं, क्या वजह है? तो आज मैं आपको इसकी जानकारी देने वाला। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपका भी गंजापन हो चुका है, hair loss हो चुका है, घर बैठकर नए बाल उगाना चाहते हैं तो ये वीडियो आप जरूर देखना। बाकी यार आपकी मर्जी है। वीडियो को लाइक कर देना और एक सेकंड का टाइम निकालकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि भाई वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। इसी के साथ साथ अगर आप गंजे हो चुके हैं या आपका hair loss हो चुका है या आपके सर पर पांच या दस साल से एक भी बाल नहीं है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप मेरी तरह, मेरे बहुत सारे दोस्तों की तरह घर बैठकर असली हेयर लोशन का यूज करें, जैसे मैंने हेयर regrowth किया है और मेरे साथ साथ मेरे बहुत सारे दोस्त असली हेयर लोशन का इस्तेमाल करके हेयर regrowth कर चुके हैं। अगर भरोसा ना हो तो आप हमारे चैनल पर हेयर regrowth रिजल्ट वाली वीडियो देख लेना। इसी के साथ साथ अगर आपको मेरी किसी भी तरीके की मदद चाहिए कि असली हेयर लोशन कैसा होता है, हेयर लोशन से बाल आएंगे या नहीं, या किसी भी तरीके की आपको जानकारी चाहिए तो स्क्रीन के ऊपर आपको नंबर दे देता हूं, उस नंबर पर आप कॉल या WhatsApp कर लेना, मैं आपको पूरी जानकारी दे दूंगा। साथ ही साथ मैं अपना हेयर regrowth रिजल्ट और हमारे बहुत सारे दोस्तों का रिजल्ट भी शेयर करूंगा ताकि आपको मोटिवेशन मिल सके। इसी के साथ साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम आईडी और फेसबुक का लिंक है, आप वहां पर हमें फॉलो कर लेना अच्छी अच्छी हेयर regrowth रिजल्ट वाली वीडियो देखने के लिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो लड़कों के या मेल के बाल गिरने की सबसे बड़ी वजह होती है डीएचटी। डीएचटी लड़का और लड़की दोनों की बॉडी के अंदर पाया जाता है, लेकिन मेल बॉडी के अंदर ज्यादा पाया जाता है कंपेयर टू फीमेल। अब मैं आपको बताता हूं कि डीएचटी से लड़के ही जल्दी गंजे क्यों हो जाते हैं, आखिर लड़कियां क्यों नहीं होती। देखिए दोस्तों, लड़का हो या लड़की हो, हमारी बॉडी के अंदर एक हार्मोन पाया जाता है जिसको बोलते हैं टेस्टोस्टेरोन। लेकिन दोस्तों ये हार्मोन टेस्टोस्टेरोन जिसका नाम है, ये मेल के अंदर ज्यादा होता है और फीमेल के अंदर कम पाया जाता है। दोस्तों ये वाला जो हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, ये हमारी जो मेल की बॉडी होती है इसके अंदर क्या काम होता है मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में बता देता हूँ। जैसे हम हैं या मर्द हैं तो हमारी जो आवाज़ भारी होती है वो इसी हार्मोन की वजह से होती है, ठीक है। और हमारी जो बॉडी बिल्ड होती है, जो मसल बिल्ड होती है, वो भी इसी हार्मोन की वजह से होती है। और जो मेल के अंदर सेक्सुअल पावर आती है वो भी इसी हार्मोन की वजह से आती है। और भी बहुत सारे काम होते हैं इस हार्मोन के बॉडी के अंदर, लेकिन मैं आपको जो बताने वाला हूं कि भाई आखिर डीएचटी की वजह से मेल का ज्यादातर hair loss कैसे हो जाता है, गंजा कैसे हो जाता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन मेल की बॉडी के अंदर ज्यादा पाया जाता है और जब ये कन्वर्ट होता है डीएचटी में तो दोस्तों हमारे अंदर डीएचटी भी ज़्यादा बनने लगती है। और जब डीएचटी ज़्यादा बनने लगती है तो डीएचटी कहीं ना कहीं हमारे बालों को ये सिग्नल देती है कि जो हमारी हेयर रूट्स होती है, मैं अभी आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। दोस्तों मान लीजिए ये हमारे बाल हैं, ठीक है, तो जब हमारे अंदर डीएचटी ज़्यादा बन रही है, ये हमारी हेयर रूट्स है, तो वो डीएचटी जो है यहाँ पर जमने लगती है, ठीक है। अभी हमारे बाल ठीक हैं, अच्छे हैं, हेल्थी हैं, स्वस्थ हैं, तो हमारे बालों के अंदर जो ब्लड फ्लो होना चाहिए बहुत अच्छे से होता है, बहुत फास्टली होता है, ठीक। लेकिन जब यहाँ पर ये चीज़ ब्लॉकेज होने लगती है, हेयर रूट्स में ब्लॉकेज आने लगती है, तो जो हमारा ब्लड फ्लो होता है, मतलब बालों के अंदर जो ब्लड जाना चाहिए, जो न्यूट्रिशन विटामिन बालों को पहुँचना चाहिए, तो कहीं ना कहीं ब्लॉकिंग की वजह से, ब्लॉकेज की वजह से वो प्रॉपर तरीके से हमारे हेयर रूट्स के के ज़रिए बालों के अंदर नहीं पहुंच पाते हैं, जो भी जाना चाहिए, खून जाना चाहिए या न्यूट्रिशन जाना चाहिए, तो जिसकी वजह से हमारे बाल दिन ब दिन पतले होने लगते हैं, मुरझाने लगते हैं। और एक टाइम ऐसा आता है जब हम ऐसे हाथ लगाते हैं तो बहुत सारे बाल हमारे हाथ में आ जाते हैं, और अगर हम हाथ ना भी लगाएं तो भी हमारा hair loss बहुत जल्दी हो जाता है, हमें पता भी नहीं चलता कि भाई हमारे बाल आखिर कब गिर गए, कैसे गिर गए। तो कहीं ना कहीं अगर आप रीज़न सबसे ज़्यादा मानेंगे मेल के अंदर तो डीएचटी माना जाता है, जिसकी वजह से मेल का जो है बहुत जल्दी hair loss हो जाता है, बहुत जल्दी गंजापन होता है। और भी बहुत सारे रीज़न होते हैं दोस्तों। अगर हम फीमेल की बात करें तो फीमेल के अंदर टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन होता है उसकी मात्रा कम पाई जाती है, जिसकी वजह से उनके अंदर डीएचटी तो बनती है लेकिन ना के बराबर बनती है, इतनी डीएचटी बन, नहीं बनती है जिससे उनके बालों को इफेक्ट हो, जिससे उनका hair loss हो। मैं ये नहीं कहता हूँ कि लड़कियाँ गंजी नहीं होती हैं, लड़कियां भी दोस्तों गंजी होती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनके गंजेपन होने की वजह दूसरी होती है, या हार्मोन इम्बैलेंस होगी या उनकी अदर कोई जैसे पर्सनल प्रॉब्लम होती है उसकी वजह से उनका hair loss होता है। लेकिन जैसे जो मेल जल्दी गंजा हो जाता है डीएचटी की वजह से, तो लड़कियां जो है डीएचटी की वजह से जल्दी गंजी नहीं होती। दोस्तों सेकंड रीजन जो होता है लड़कियों में जिसकी वजह से उनका hair loss बहुत कम होता है, बहुत कम मतलब गंजी होती है, क्या है? टेंशन और स्ट्रेस। मैं ये नहीं कहता हूँ कि लड़कियों को टेंशन नहीं होती, स्ट्रेस नहीं होता, लेकिन जिस तरीके से लड़कों के अंदर टेंशन होती है या स्ट्रेस पाया जाता है, जैसे लड़कों को भाई सोचना होता है कि भाई मकान बनाना है, शादी करना है, और भी बहुत सारी जिम्मेदारी होती है, उनको परफॉर्मेंस करना होता है, पैसा कमाना है, जिसकी वजह से बेचारे रात दिन टेंशन में लगे रहते हैं और उनका टेंशन और स्ट्रेस की वजह से hair loss होने लगता है। लड़कियों का क्या है, वो सोचती है कोई ना कोई हमें राजकुमार मिल ही जाएगा जो ब्याह के ले जाएगा। बुरा मत मानना यार, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये बात सच भी है दोस्तों। और भी बहुत सारे रीजन होते हैं, अगर मैं आपको इस वीडियो में बताने लगूंगा तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। इससे अच्छा है मैं आपको स्क्रीन के ऊपर नंबर दे देता हूँ, उस पर आप मुझे कॉन्टैक्ट कर लेना, मैं आपको पूरी जानकारी दे दूंगा डीएचटी के बारे में क्या है, कैसे काम करता है और डीएचटी का आपको कैसे ब्लॉक करना है ताकि आपका hair loss ना हो और आपका गंजापन ना हो और आपके नए बाल आ सकें। इसी के साथ साथ दोस्तों आप ये वीडियो ऐसे भाई ऐसे दोस्त के साथ जरूर शेयर करें जिसका hair loss हो चुका है, गंजापन हो चुका है। हो सकता है बेचारा वो ये वीडियो देख के उसको भी कुछ समझ में आ जाए और वो भी अपना डीएचटी कंट्रोल करना चालू कर दे, जिसकी वजह से उसका hair loss रुक जाए। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए।